हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको PARAMEDICAL से संबंधित हर जानकारी, हर इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जाएगी। तो सबसे पहले इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को हिट कर लो। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कितना रैंक आपका होगा जिससे आपको जीएनएम का कोर्स मिल जाएगा, है ना, वो भी लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। और प्रीवियस ईयर यानी प्रीवियस ईयर कितने रैंक तक वालों को जीएनएम का कोर्स मिला था, ठीक है, ये भी आज की इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो को लाइक भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको प्रीवियस ईयर का जीएनएम का cutoff दिखा देता हूं, यानी कितने रैंक से, यानी यूआर में कितने रैंक तक वालों को मिला था, बीसी कैटेगरी से कितने रैंक वालों तक को जीएनएम मिल गया था, है ना। इसी तरह ईबीसी, एससी और एसटी, है ना, यानी सब कैटेगरी का मैं आपको दिखाऊंगा कि किस कैटेगरी से कितने स्टूडेंट का एडमिशन हुआ था, ठीक है। तो चलिए मैं आपको cutoff की तरफ ले चलता हूँ। तो चलिए अब आप लोग देखिएगा, देखिए जीएनएम का कोर्स है, यूआर से 35 से स्टार्ट हुआ था, है ना, यानी यूआर में जिनका रैंक 35 था, ठीक है, तो वहाँ से counselling स्टार्ट हुआ था। और कितने तक वालों का हुआ था, तो भाई 828 तक हुआ था, ठीक है, यानी रैंक 35 से 828 के बीच में जिन भी स्टूडेंट का रैंक था, है ना, उन्हीं का जीएनएम में एडमिशन हुआ था, ठीक है। देखिए ये फीमेल वुमेन कैटेगरी रैंक है, है ना। आप लोग आप लोग देखिए, आप सभी को मालूम है कि जीएनएम का कोर्स गर्ल्स लोग के लिए, तो आपका एक नीचे रैंक कार्ड पे दिखा भी रहा होगा वुमेन कैटेगरी रैंक, ठीक है। तो वुमेन कैटेगरी रैंक में यदि आपका मतलब पिछले बार यानी जितने भी स्टूडेंट थे उनका 35 से 828 रैंक तक के बीच में था, तो उनका एडमिशन हो गया था, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करेंगे यू यूआर से तो हो गया, अब देखिए एससी से, एससी से आप लोग देख सकते हैं उनका रैंक दो सौ चौरासी तक का हुआ था, है ना, यानी एससी कैटेगरी से जो भी स्टूडेंट बिलोंग करते हैं उनका दो सौ चौरासी रैंक था, है ना, यानी एक से लेकर दो सौ चौरासी रैंक तक था एससी कैटेगरी रैंक, उनका भी एडमिशन हो गया है। बात करें बीसी का, तो बीसी में भी आप लोग देख सकते हैं, बीसी का, हाँ बीसी का ये रहा, है ना, बैकवर्ड कास्ट का देखिए पाँच सौ, पाँच सौ उनासी, है ना, पाँच सौ उनासी तक का हुआ था, ठीक है। तो पाँच सौ उनासी, एक से लेकर पाँच सौ उनासी तक के जितने स्टूडेंट मतलब रैंक किए थे, है ना, एक से लेकर पाँच सौ उनासी के बीच में जिन भी स्टूडेंट का रैंक आया था और वो बीसी कैटेगरी से थे, तो उनका जो है पिछली बार एडमिशन हो गया था, ठीक है। इसी तरह हम लोग देख सकते हैं ईबीसी का भी, तो ईबीसी, ईबीसी का भी यानी तीन सौ बयासी तक, एक से लेकर तीन सौ बयासी रैंक तक जितने भी स्टूडेंट थे, है ना, उनका मतलब हो गया था जीएनएम में, है ना। आरसीजी का देख, आरसीजी का भी आप लोग देख सकते हैं, आरसीजी का भी, तो यहाँ पर आरसीजी का देखिए पाँच सौ पंचानवे तक, यानी एक सौ एक से लेकर पाँच सौ पंचानवे रैंक तक के जितने भी स्टूडेंट थे उनका एडमिशन जीएनएम में हो चुका है, ठीक है। तो गाइज हर कॉलेजेस का अलग-अलग है, है ना, आप सभी लोग जानते हैं दस से ग्यारह कॉलेज है, तो मैं सब कॉलेज का आपको नहीं दिखा सकता, बट हाँ मैं आप लोग को इस बार की कट ऑफ क्या जाएगी, यानी कितने रैंक से कितने रैंक तक के बीच वाले स्टूडेंट को एडमिशन मिल जाएगा, ये मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पे आप लोग देखिए जीएनएम के लिए इस बार इतना रैंक होना ही चाहिए, है ना। वुमेन कैटेगरी रैंक जो है आपका इतना होना चाहिए। देखिए यदि आप लोग यूआर हो यानी जनरल कैटेगरी से आते हो तो आपका रैंक जो है 820 तक होना चाहिए, यानी एक से लेकर 820 रैंक तक के बीच में है तो आपको जीएनएम का कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करें हम लोग एससी का, ठीक है, तो देखिएगा एससी में आपका जो रैंक होना चाहिए, एससी कैटेगरी में जो रैंक होना चाहिए वन से लेकर तीन सौ चालीस तक के बीच में होना चाहिए, ठीक है। देखिए ये मैं इस बार का बता रहा हूँ, ठीक है, इस बार का मैं बता रहा हूँ कि आप लोग का इतना रैंक होना चाहिए। देखिए पिछले बार का भी मैं बता दूँ कि पिछले बार जो हुआ था, ठीक है, इस, इस बार जो है 820 रैंक तक आपका होना चाहिए, वन से लेकर यानी एक से लेकर 820 रैंक तक वाले स्टूडेंट का हो जाएगा, फिक्स है। पिछले बार जो है 840 रैंक वालों तक का हुआ था, ठीक है। तो इस बार जो है मैं थोड़ा कम ही लेकर चल रहा हूँ, वैसे ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो आप लोग जो है इस पर ध्यान दीजिएगा, एक से लेकर 840 रैंक तक जितने भी स्टूडेंट किए होंगे एक से लेकर 840 तक उनका एडमिशन फिक्स है। एससी कैटेगरी से जिनका रैंक एक से 340 के बीच में है हो जाएगा। एसटी कैटेगरी में वन से लेकर 50 तक है ना, वन से लेकर 50 तक जो भी स्टूडेंट रैंक किए हैं उनका हो जाएगा, क्योंकि आप लोग को पता है एसटी का एक परसेंट सीट ही है, है ना, इसीलिए यहाँ पर एसटी कैटेगरी वालों को कम थोड़ा यहाँ पर राहत मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर एसटी कैटेगरी से वन से लेकर फिफ्टी रैंक तक आप रैंक करते हो तो मिल जाएगा। बात करें बीसी कैटेगरी में, तो बीसी कैटेगरी में वन से लेकर है ना सिक्स थर्टी तक, यानी एक से लेकर छः सौ तीस रैंक तक यदि आप लोग इसके बीच में करते हो तो आपको जीएनएम का कोर्स इजीली मिल जाएगा। बात करें एबीसी में, तो एबीसी में एक से लेकर 650 तक के रैंक रैंक आया होगा आपका तो मिल जाएगा। आरसीजी का भी 650 ही है, ठीक है, एक से लेकर 650 रैंक तक के बीच में आप आए होंगे तो मिल जाएगा। बात करें ईवीएस का, तो ईवीएस में देखिए दस परसेंट जो है वो छूट दिया गया है। तो पिछली बार जो है आ, साठ रैंक था जिनका ईवीएस से उनको ही मिला है, ठीक है। तो ईवीएस में आपका रैंक जो है एक से लेकर साठ तक के बीच में होना चाहिए, इसके बाद जो है आपको कॉलेजेस मिल जाएगा। तो गाइज़ ये था जीएनएम के लिए, है ना, यानी इस बार जो है जीएनएम कितना रैंक पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों ने देख लिया। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं एक और वीडियो बनाऊं जिसमें मैं ईएनएम के बारे में बताऊं, है ना, और किस कॉलेज, यानी जैसे आपको पीएमसीएच चाहिए है ना, तो उसके लिए आपका रैंक कितना होना चाहिए, या फिर एनएमसीएच चाहिए तो उसके लिए आपका रैंक कितना होना चाहिए, तो आप लोग जो है कमेंट जरूर कीजिएगा और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको PARAMEDICAL से संबंधित हर जानकारी, हर अपडेट पहले पहुँचाई जाएगी, ठीक है।